नमस्कार दोस्तों, ReEducation academy में आप सभी लोगों का स्वागत है। और आज के इस लेक्चर में हम लोग नियोजन को मुख्य परीक्षा के संदर्भ और दृष्टिकोण के आधार पर जो समझने का प्रयास करेंगे, क्योंकि यह एक ऐसा टॉपिक है जहां पर समझ आधारित सवाल जो है मुख्य परीक्षा में टिप्पणी इत्यादि के लिए पूछे जाते हैं। और प्रारंभिक परीक्षा में जिस तरीके से पिछले कुछ वर्षों से यूपीपीएससी ने भी यूपीएससी के तर्ज पर और पैटर्न पर अपने स्वरूप में परिवर्तन किया है, तो वहां से जो है समझ आधारित प्रश्न भी पूछे जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में हम इसको मुख्य परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे। यद्यपि यह प्रारंभिक परीक्षा में समझ आधारित पूछे जाने वाले सवालों को हल करने में आपका मदद करेगा। तो बेसिकली नियोजन का जो टॉपिक है, हम लोगों ने एक लेक्चर इस पर पूर्व में भी लिया हुआ है, जहां पर नियोजन के संदर्भ में क्या ऐतिहासिक पहलू और क्रम रहे हैं, पंचवर्षीय योजनाओं के दौरान भारत की तरफ से क्या रणनीतियां अपनाई गई हैं, कहां तक उसमें सफलता मिली है और न सफल होने के पीछे भी क्या कारण रहे हैं। जैसे तृतीय पंचवर्षीय योजना हमारी बहुत ही असफल थी और वहीं पर आठवीं पंचवर्षीय योजना काफ़ी सफल थी। तो इन सभी के पीछे के भी कुछ महत्वपूर्ण कारण रहे जो कि पिछले लेक्चर में हम लोगों ने देखा, समझा और परखा था। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग नियोजन को मुख्य परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से समझने का प्रयास करते हैं, जिसके अंतर्गत हम लोग नियोजन के अर्थ को समझेंगे, इसकी जो विशेषताओं को देखेंगे, इसके प्रकार को देखेंगे, इसके उद्देश्य को देखेंगे और क्रियान्वयन। अब क्रियान्वयन में जो है किस तरीके से जो है नियोजन को इम्प्लीमेंट किया गया और यदि इसके माध्यम से लक्ष्य प्राप्त नहीं हुए तो उसके पीछे क्या कारण रहे, क्या सुधार होने चाहिए, इससे संबंधित सवाल पूछे जाते हैं। क्योंकि नियोजन किसी भी देश के संदर्भ में बहुत ही महत्वपूर्ण जो है आर्थिक निर्णय होता है और एक रणनीति होता है जिसके माध्यम से कोई भी देश या कोई भी इकोनॉमी या कोई अर्थव्यवस्था अपने उपलब्ध संसाधनों के जो है कुशलतम उपयोग के द्वारा विकास के उच्च स्तरीय लक्ष्य को प्राप्त करने का जो है प्रयास करता है। तो बेसिकली नियोजन को अगर दो लाइनों में जो है परिभाषित करना हो तो यही कहा जा सकता है। और हम बात कर रहे हैं आर्थिक नियोजन की, तो इकोनॉमी के क्षेत्र में ही जो है नियोजन की सामान्यतया बात किया जाता है। तो नियोजन का तात्पर्य यहाँ पे आर्थिक नियोजन से ही है कि कोई भी जो है अर्थव्यवस्था विकास के उच्च स्तरीय लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आकलित अपने जो है मानवीय और प्राकृतिक संसाधनों के प्रयोग के पूर्व में बनाई गई ऐसी रणनीति जिसके संतुलित प्रयोग के द्वारा वह निश्चित समय में जो है निर्धारित किए गए लक्ष्य को प्राप्त करता है, वही नियोजन कहलाता है। अब कहने का तात्पर्य हुआ, एक तो हमारा लक्ष्य हो गया, दूसरा हमारे पास इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए क्या जो है संसाधन है, इन संसाधनों का आकलन किया जाता है, इन संसाधनों के प्रयोग की जो है रणनीति बनाई जाती है और पुनः इसका जो है क्रियान्वयन किया जाता है और इस लक्ष्य को जो है प्राप्त किया जाता है। तो कुल मिलाकर के जो है पूर्व में हम कोई भी काम करते हैं, अपने दैनिक जीवन में भी कोई काम करते हैं तो वहाँ पर योजना बनाते हैं, प्लान बनाते हैं। उसी तरीके से जब इकोनॉमी के क्षेत्र में जो है हम विभिन्न प्रकार के जो है उसके उप क्षेत्र को, चाहे वो कृषि हो या औद्योगिक हो या सेवा क्षेत्र हो, तो वहाँ पर अपनी परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए अपने प्राकृतिक और मानवीय संसाधनों के प्रयोग के लिए पूर्व में योजना बनाते हैं और इस योजना के जो है अनुसार संसाधनों का प्रयोग करके उच्च स्तरीय लक्ष्यों को एक निश्चित समय में प्राप्त करते हैं, तो वो क्या कहलाता है, वो जो है वो नियोजन यानी कि प्लानिंग कहलाता है जो है। तो ये रही जो है व्यवस्था नियोजन के संदर्भ में। तो आप लोग नियोजन को बेहतर ढंग से यहाँ पे समझ चुके होंगे। अब इसके अंतर्गत जो विशेषताओं को हम लोग देखते हैं, विशेषताओं को, तो इसमें जो है लक्ष्य निर्धारित किए जाते हैं, संसाधनों का आकलन करते हैं, अनुप्रयोग किसका, संसाधनों का इंप्लीमेंटेशन करते हैं, मूल्यांकन करते हैं। इन माध्यमों से जो है हम प्लानिंग के अंतर्गत जो भी एक्टिविटी है उसको जो है व्यवहार में लाने का प्रयास करते हैं और ये देखते हैं कि इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए इन संसाधन, क्योंकि मानवीय और प्राकृतिक संसाधनों का ही प्रयोग इकोनॉमी में किया जाता है और इसके प्रयोग के लिए पूंजी और तकनीक के साथ इसका प्रयोग किया जाता है। तो इन संसाधनों का आकलन पहले किया जाएगा कि हमारे पास संसाधन है क्या। अगर हम ये समझ करके नहीं चलते हैं कि हमारे पास कितना संसाधन है और उस संसाधन की क्या गुणवत्ता है, मानवीय संसाधन जनसंख्या के लिहाज से इंडिया पूरे दुनिया में जो है पहले दूसरे स्थान पर है और दूसरे स्थान के साथ यहाँ की एक सबसे बड़ी समस्या है वो ये है कि यहाँ की जनसंख्या स्किल्ड नहीं है, कार्य कुशल नहीं है जो है। इसीलिए जो है यहाँ पे कौशल क्षमता को बढ़ाने के लिए लगातार प्रशिक्षण कार्यक्रम की जो है बात की जाती रही है। इसलिए संसाधनों का आकलन करना जो है आवश्यक होता है और आकलित संसाधनों के आधार पर हम इसका लक्ष्य निर्धारित करते हैं, पुनः उसका अनुप्रयोग करते हैं और इसका हम जो है मूल्यांकन भी जो है करते हैं। इसीलिए संशोधित लक्ष्य भी बीच बीच में जारी किए जाते हैं, ये प्लान का एक हिस्सा होता है। तो ये इसकी जो है महत्वपूर्ण विशेषताएं होती हैं। अब हम लोग जो है प्रकार को देखेंगे।
कई प्रकार के जो है नियोजन होते हैं। एक तो यह है साम्यवादी नियोजन और प्रजातांत्रिक या लोकतांत्रिक। साम्यवादी एवं प्रजातांत्रिक नियोजन दोनों काफी जो है अलग है, इसलिए एक साथ में तुलना करने के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है इसको एक एक साथ करके जो है देखा जाएगा। वैसे प्रजातांत्रिक के स्थान पर लोकतांत्रिक ही लिखना शब्द जो है उचित है, क्योंकि प्रजा और राजा का कॉन्सेप्ट आता है जहाँ पे गुलामी और दासत्व या जो है इस तरीके की बातें आती है, इसलिए हमेशा से लोकतंत्र शब्द का ही प्रयोग किया जाता है। यद्यपि यहाँ पर लिख दिया गया है, लेकिन लोकतंत्र ही शब्द जो है उचित है। तो साम्यवादी जो नियोजन है वो एक ऐसा नियोजन का प्रकार है जो कट्टर जो है केंद्रीकृत व्यवस्था पर आधारित होती है, यानी कि समस्त आर्थिक गतिविधियां केंद्रीय व्यवस्था के हाथों में होती है। किस वस्तु का उत्पादन किया जाता है, कितना उत्पादन किया जाता है, कैसे उत्पादन किया जाता है, संसाधनों पर किसका नियंत्रण होता है, ये सारी बातें केंद्रीकृत व्यवस्था के द्वारा इसका जो है निर्णय किया जाता है। तो ये व्यवस्था कहलाती है साम्यवादी नियोजन, और यह उदारवाद या लोकतांत्रिक व्यवस्था के जो है विपरीत होती है। वहीं पर प्रजातांत्रिक या लोकतांत्रिक जो नियोजन की व्यवस्था है वह दो तरीके से है। एक तो कीन्स की जो है आर्थिक विचारधारा पर आधारित है, जिसको उदार जो है लोकतांत्रिक नियोजन भी जो है कहा जाता है, और दूसरा जो है जिसमें अपेक्षाकृत केंद्रीकृत व्यवस्थाएं पाई जाती हैं उसे जो है लोकतांत्रिक या अपेक्षाकृत केंद्रित लोकतांत्रिक जो है नियोजन कहा जाता है। तो प्रजातांत्रिक या लोकतांत्रिक नियोजन के अंतर्गत जो है वहाँ पर उदार व्यवस्थाएं होती हैं, वहाँ पर केंद्र या इस तरीके से कोई सत्ता की जो है नियंत्रण नहीं होता है। वहाँ पर विकास के जो है उच्च स्तर के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए विभिन्न प्रकार के इकाइयों में जो है उदारवादी व्यवस्था, वहाँ पर उनको जो है स्वतंत्रता होती है, जिसके माध्यम से वह अपने संसाधनों का अपने पूंजी, तकनीक, उद्यम क्षमता के माध्यम से प्रयोग करते हैं और उच्च स्तरीय लक्ष्यों को प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। तो ये व्यवस्था क्या कहलाती है? लोकतांत्रिक नियोजन की व्यवस्था। लोकतंत्र का तात्पर्य ही यही है कि एक ऐसा सिस्टम, एक ऐसी शासन प्रणाली जिसमें जनता के हाथों में शासन होती है। तो इसी तरीके से नियोजन के भी संदर्भ में होती है कि नियोजन में जो भी किन वस्तुओं का कैसे और संसाधनों का वितरण इत्यादि की जो व्यवस्था होती है, वहाँ पे अलग अलग इकाइयों को करने की छूट होती है, स्वतंत्रता होती है और उनके द्वारा इस तरीके की गतिविधि अपनाई जाती है। तो ये लोकतांत्रिक जो है वो नियोजन कहलाता है। एक दूसरी एक नियोजन की बात की जाती है निर्देशात्मक एवं जो है आदेशात्मक।
निर्देशात्मक एवं आदेशात्मक नियोजन। निर्देशात्मक नियोजन एक ऐसी जो है विधा है, एक ऐसी जो है व्यवस्था है जिसके अंतर्गत जो है केंद्रीय जो सत्ता होती है वो नियोजन के लक्ष्यों का निर्धारण करती है। पुनः जो है उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जो है निजी और सार्वजनिक दोनों ही क्षेत्र उस लक्ष्य को प्राप्त करने का जो प्रयास करते हैं, अपने जो प्राथमिकताएं निर्धारित करते हैं वस्तुओं के उत्पादन में किस तरीके से उत्पादन किया जाना है, और संसाधनों के वितरण पर भी जो है कुछ हद तक नियंत्रण भी होते हैं और मांग और पूर्ति के नियम भी जो लागू होते हैं। तो इस तरीके से निर्देशात्मक व्यवस्थाएं जो होती हैं वो लक्ष्य का निर्धारण कर देती हैं, लेकिन जो है उसको प्राप्त करने के लिए जो निजी और सार्वजनिक दोनों ही क्षेत्र जो है काम करते हैं और लक्ष्य को प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। अब भारत में देखा जाए तो 8वीं पंचवर्षीय योजना के बाद जो है, ये 8वीं पंचवर्षीय योजना के बाद जो है वो भारत में जो है ये निर्देशात्मक जो है पंचवर्षीय 8वीं पंचवर्षीय योजना यानी कि भारत में 1992 ईस्वी में जो है शुरू किया गया था। तो यहाँ से निर्देशात्मक जो नियोजन की कुछ व्यवस्थाएं जो है लागू की गई। आदेशात्मक नियोजन भी जो है वो केंद्रीय प्रशासनिक व्यवस्था के द्वारा लक्ष्य इत्यादि का निर्धारण किया जाता है। यह निर्देशात्मक व्यवस्था से जो मिलता जुलता है, लेकिन इसमें जो केंद्रीयकरण की जो भावना होती है, नियंत्रण की भावना होती है, इससे थोड़ा सा ज़्यादा होती है। भारत में पहली पंचवर्षीय योजना से लेकर के चौथी पंचवर्षीय योजना तक भारत में आदेशात्मक जो है नियोजन की व्यवस्था विद्यमान थी। अगली जो है व्यवस्था है केंद्रीकृत एवं विकेंद्रीकृत। केंद्रीकृत एवं जो है विकेंद्रीकृत नियोजन की व्यवस्था। केंद्रीकृत नियोजन की जो है व्यवस्था एवं विकेंद्रीकृत नियोजन की व्यवस्था। केंद्रीकृत नियोजन की व्यवस्था कहीं ना कहीं कुछ साम्यवादी व्यवस्था से मिलता जुलता जाता है, लेकिन यह एक राजनीतिक प्रणाली को भी व्यक्त करता है। लेकिन केंद्रीकृत जो नियोजन की व्यवस्था है वो राजनीतिक प्रणाली से नहीं बल्कि पूरी तरीके से आर्थिक गतिविधियों की तरफ या आर्थिक गतिविधियों पर जो है आधारित होता है। इसमें केंद्रीय सत्ता के जो माध्यम से नीतियों का निर्धारण, उसका क्रियान्वयन, उसका मूल्यांकन इत्यादि जो है किया जाता है। लेकिन विकेंद्रीकृत व्यवस्था में जो है वो नियोजन अलग अलग स्तरों पर लागू होता है। उसको लागू करने, उसको बनाने, उसका मूल्यांकन करने के अलग अलग स्तर होते हैं। जैसे कि केंद्रीय व्यवस्था राज्य स्तर और पंचायतों के स्तर पर जो स्थानीय स्तर जिसको कहा जाता है, तो ये व्यवस्था जो है विकेंद्रीकृत जो है नियोजन की जो व्यवस्था कहलाती है। और ये भारत में जो है 1977, 78, 78, 79 इत्यादि में जो है लागू करने का जो है प्रयास करता है। तो ये व्यवस्था केंद्रीकृत और विकेंद्रीकृत लोकतांत्रिक शासन प्रणाली में और वर्तमान समय में जो मानव मूल्य, लोकतांत्रिक मूल्य क्या जो समर्थन करते हैं वो कहीं ना कहीं एक विकेंद्रीकृत व्यवस्था की बात करते हैं, क्योंकि केंद्रीयकरण जो है कहीं ना कहीं जो है सत्ता के जो है सत्ता के तानाशाही ढंग से जो प्रयोग का समर्थन करता है और अन्य लोगों के स्वतंत्रता पर और उनके मानव मूल्य तथा लोकतांत्रिक मूल्यों पर नियंत्रण स्थापित करने की बात करता है। तो इसी कारण से जो है ये माना जाता है कि शक्ति और नियंत्रण तथा निर्णय लेने की क्षमता जितने ही केंद्रों में विद्यमान होगी उतनी ही जो है संतुलन की व्यवस्था स्थापित होगी तथा मानव मूल्य एवं लोकतांत्रिक मूल्यों को स्थापित करने में सफलता मिलेगी। इसलिए विकेंद्रीकृत जो है शासन प्रणाली की भी बात कही जाती है। अगला है दीर्घकालिक नियोजन और एवं जो है अनवरत योजना। दीर्घकालिक नियोजन एवं अनवरत योजना। दीर्घकालिक जो नियोजन है वो उसमें दीर्घकालिक लक्ष्य होते हैं, उसमें निवेश जो है वो भारी मात्रा में होता है और इस तरीके से यहाँ पे 5 वर्ष, 7 वर्ष या 10 वर्ष तक की जो है योजनाएं होती हैं जिन्हें दीर्घकालिक जो है नियोजन के अंतर्गत लाया जाता है। इसमें इस तरीके से निवेश और आर्थिक गतिविधियां संलिप्त होती हैं कि जिसे तत्काल में हम प्राप्त नहीं कर सकते हैं। जैसे किसी भी देश में जो है और संरचनात्मक ढांचे का विकास तात्कालिक जो है आर्थिक गतिविधियों के बाद प्राप्त किए जाने वाले जो है परिणाम पर निर्भर नहीं करते हैं, बल्कि यह निवेश की भारी मात्रा की अपेक्षा व्यक्त करता। दीर्घकालिक जो है इसमें योजनाएं बनती हैं और उसके आधार पर जो है इस लक्ष्य को प्राप्त किया जाता है। तो इसलिए जो है कुछ न कुछ जो है दीर्घकालिक लक्ष्य भी जो है प्रत्येक देश में बनाए जाते हैं। अनवरत योजना, यह भी जो है योजना में जो है हर वर्ष मूल्यांकन, संशोधन और सुधार के जो है आर्थिक गतिविधि पर आधारित जो योजना होती है। जैसे मान लीजिए पंचवर्षीय योजना ही बनता है तो इसमें प्रत्येक वर्ष जो है योजना के प्राप्ति और उसके लक्ष्यों के आधार पर संशोधन होता, मूल्यांकन होता और संशोधन किया जाता है। इसलिए हर वर्ष इसमें कहीं ना कहीं जो है मूल्यांकन के बाद संशोधन और पुनः लक्ष्य के निर्धारण की बात जो होती है। तो इसलिए यह अनवरत योजना एक ये कहा जा सकता है कि एक वार्षिक योजनाएं होती हैं जो एक संपूर्ण जो है योजना पर आधारित जो है होता है। भारत में जो है यह योजना अनवरत योजना 78, 79, 79 से लेकर के जो है 78 से 79, 79 से जो है 80 के बीच में जो है ये अनवरत योजना जो है लागू की गई। इसे रोलिंग प्लान कहा जाता है और यह जो है गुन्नार मिर्डल के एशियन ड्रामा बुक के जो है आर्थिक विचारधारा पर आधारित है। तो यहाँ से भी सवाल कई बार जो पूछे गए हैं। तो ये कुछ रही व्यवस्था जो है नियोजन के जो है प्रकार के जो है बारे में हम लोगों ने देखा कि नियोजन के प्रकार में जो है क्या क्या चीज़ें आती हैं।
नियोजन के प्रकार के बाद जो है हम नियोजन के उद्देश्यों को देखेंगे। अगर नियोजन के उद्देश्यों को हम जो है इंडिया के जो है कॉन्टेक्स्ट में जो है संदर्भ में देख रहे हैं, तो सबसे आसान तरीका है इसको याद करने का ये कि हम प्रथम पंचवर्षीय योजना से लेकर के 12वीं पंचवर्षीय योजना तक जो भी हमारे उद्देश्य प्रत्येक पंचवर्षीय योजना के रहे हैं या एक ऐसा विषय रहा है जिस पे हम लोग ज़्यादा फोकस किए हैं, उन्हीं उद्देश्यों को अगर एक क्रम से जो लिखते चले जाएं तो हमारा एक जो है सम कंप्लीट जो है आंसर भी हो जाएगा और कोई भी जो महत्वपूर्ण जो है बातें उसमें छूटेगी भी नहीं। तो इसके पूर्व के लेक्चर में हम लोगों ने जो है पंचवर्षीय योजना का जो है 1 से लेकर के 12 तक अध्ययन किया हुआ था। तो इसका जो उद्देश्य है कृषि का विकास, औद्योगिक विकास, कृषि विकास, औद्योगिक विकास, आत्मनिर्भरता, गरीबी उन्मूलन, बेरोजगारी को दूर करना, आधुनिकीकरण। आधुनिकीकरण का तात्पर्य यहाँ पर यह कभी नहीं समझना होगा कि पाश्चात्य व्यवस्था ही आधुनिकीकरण है, बल्कि अपने देश के जो है आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक मूल्यों को जो है बचाए रखते हुए प्रत्येक क्षेत्र में जो है एक आसान व्यवस्था को अपनाना, विज्ञान और तकनीक के क्षेत्र में आगे बढ़ना, पूंजी और तकनीक का विकास करना ही जो है आधुनिकीकरण कहलाता है। इसलिए आधुनिकीकरण और पाश्चात्यकरण में जो है अंतर होता है। आधुनिकीकरण जो है कभी भी जो है इस तरीके की बात नहीं करता है कि इसमें हम अपने मूल्यों को भूल जाएं और केवल ऐसी व्यवस्था अपनाएं जो पाश्चात्य में है, क्योंकि वह उनके आर्थिक गतिविधियां और जीवन स्तर पर आधारित हैं। लेकिन आधुनिकीकरण कहीं ना कहीं एक वैज्ञानिक और यथार्थ मानवीय लोकतांत्रिक व्यवस्था को जो है अपनाने पर जो है बल देता है। इसलिए आधुनिकीकरण और पाश्चात्यकरण में जो है अंतर है। मानव संसाधन का विकास, मानव संसाधन का विकास, तीव्र सतत एवं समावेशी विकास, तीव्र सतत एवं समावेशी विकास। तो अब आप देखेंगे कि प्रथम पंचवर्षीय योजना से जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं उसी तरीके से लक्ष्य हैं, क्योंकि हर पंचवर्षीय योजना में किन्हीं न किसी विषय को जो है उसमें मुख्यतः निर्धारित किया गया कि उस क्षेत्र में हम लोग बेहतर ढंग से काम करें, और जब एक एक क्षेत्र का जो है हम लोग विकास करते हुए चले जाएंगे तो एक ऐसा समय आएगा जब हम सभी क्षेत्रों का बेहतर ढंग से विकास करके आर्थिक विकास के उच्च स्तर को प्राप्त कर लेंगे, जो कि सभी को आपस में जो है समाहित किया हुआ है। तो ऐसी चीज़ें आप लिखेंगे, इसमें कुछ विस्तृत करेंगे तो ये बेसिकली आपके मेंस के स्तर पर जो है लिखने में जो है मदद करेगा। और अगर प्री में भी इस तरीके से क्वेश्चन आता है तो वहाँ पे भी आप कूट वगैरह बना सकेंगे और उसके आधार पर अपने उत्तर को लिखने में जो है आपको आसानी हो सकेगी। जो है क्रियान्वयन, भारत में जो है 1 अप्रैल 1951 को पहली पंचवर्षीय योजना लागू की गई थी, 31 मार्च 1956 तक के लिए। एक्चुअली 1 अप्रैल 1951 का मैं इसलिए जिक्र कर रहा हूँ क्योंकि कई बार पहली पंचवर्षीय योजना को डेट के साथ प्रश्न में पूछ लिया जाता है, इसलिए इसको जो है समझ लेना आवश्यक होगा आपके लिए। तो पंचवर्षीय योजना बनाई गई, उस पंचवर्षीय योजना में लक्ष्य का निर्धारण किया गया। सरकार पूरी तरीके से अपने संसाधनों का प्रयोग करके लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए प्रयास की, लेकिन ये देखा गया कि कुछ एक पंचवर्षीय योजनाओं को छोड़ करके बाकी में जो वो लक्ष्य प्राप्त नहीं हुए। तो यहाँ पे ये भी सवाल बनता है कि इस तरीके के प्रयास भारत में प्रारंभ से ही होते रहे, लेकिन फिर भी पंचवर्षीय योजना के लक्ष्य को पूरी तरीके से प्राप्त नहीं किया गया, तो क्या रीजन हो सकते हैं। जब हम मेंस को लिखते हैं तो वहाँ पे हमारा दृष्टिकोण व्यापक होता है, क्योंकि जब हम प्री का जो है एक अध्ययन करते हैं या विशेष करके कहें कि पीसीएस को ध्यान में रख करके अध्ययन करते हैं, तो वहाँ पे फैक्ट को ज़्यादा महत्व और तवज्जो दिया जाता है कि जो है क्या, कब, कितना, इन सब चीज़ों पर जो है बल दिया जाता है। लेकिन जब हम मुख्य परीक्षा को ध्यान में रखते हैं, यूपीएससी को ध्यान में रखते हैं या समझ आधारित प्रश्नों को ध्यान में रखते हैं जो कि प्री में भी कभी कभी पूछे जाते हैं, तो क्यों और कैसे, ये सारी चीज़ें जो है हम लोग ज़्यादा जो है फोकस करते हैं और उसके इम्पोर्टेंस इत्यादि को देखते हैं, जिससे जो है कारण और उसके प्रभाव को जो है समझा जाना संभव हो सके। तो शुरू से ही जो है पंचवर्षीय योजना लागू रही, लेकिन पंचवर्षीय योजना सफल नहीं रही। तो उसके पीछे का जो रीजन था, तो दृढ़ इच्छा शक्ति की भी बात थी कि कहीं अगर कमी नजर आई तो उसके कारण भी जो है कुछ संभावनाएं हो सकती हैं। और प्रशासनिक जटिलताएं, प्रशासनिक जो है जटिलताएं, राजनीतिक स्थिरता, आर्थिक प्रवेश, तो ये कुछ जो है कारण थे जिसके समस्या के जो है आधार पर कुछ पंचवर्षीय योजनाओं के लक्ष्य को पूरी तरीके से हम लोग जो है प्राप्त नहीं कर पाए। दृढ़ राजनीतिक इच्छा शक्ति का तात्पर्य यह है कि किसी भी निर्णय को जो है सोच समझ करके लेना और उस निर्णय को जो है प्राप्त, उस निर्णय के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए अपने पूरी क्षमता के साथ जो है लग जाना, उस पर अटल रहना और प्रयास करना कि वो लक्ष्य जो है प्राप्त हो जाए और बीच में उन लक्ष्यों में जो है अनावश्यक बदलाव न किया जाए। तो इस आधार पर जो है दृढ़ इच्छा शक्ति का भी बहुत महत्वपूर्ण होता है। और दृढ़ इच्छा शक्ति जब जब भी जो है एक्टिव रहे तो उस समय जो है कहीं ना कहीं लक्ष्यों को प्राप्त करना जो है वो आसान रहा। तो इसलिए दृढ़ इच्छा शक्ति का जो होना बहुत ही आवश्यक था। दूसरा, इसमें जटिलताएं, जैसे कई ऐसे प्रोजेक्ट होते हैं जिसमें कहीं भूमि के अधिग्रहण को लेकर के समस्याएं, क्योंकि भूमि को लेकर के अलग अलग कानून रहे, अलग अलग जटिलताएं रहीं, अलग अलग उस पर मान्यताएं रहीं, उसके जो है अनुमति इत्यादि के संदर्भ में बातें रहीं, उसके मूल्य को लेकर के, क्योंकि किसानों के अगर भूमि उसमें आ रहे हैं तो किस तरीके से उसका भुगतान किया जाए, वहाँ पे सारी समस्याएं जटिलताओं के रूप में रही, जो कि योजना के जो है लागत को भी बढ़ा देता है और उसमें समय को भी बढ़ा देता है, जिससे समय पर जो है योजनाएं तैयार नहीं हो पाती हैं और लक्ष्य जो है वो प्राप्त नहीं हो पाता। तो कहीं ना कहीं प्रशासनिक जटिलताएं भी जो है समस्या का जो विषय बनी, जिससे हम लक्ष्य को पूरी तरीके से नहीं प्राप्त कर पाए। राजनीतिक स्थिरता, क्योंकि जब देश में जो है एक किसी जो है राजनीतिक दल को चुनाव के समय स्पष्ट बहुमत प्राप्त नहीं होता है तो वहाँ पर मिली जुली सरकारें होती हैं, साझा सरकारें होती हैं, उसमें आपसी हित में जो है टकराव होता है और एक सही दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ जो है हम योजनाओं को क्रियान्वित नहीं कर पाते हैं। और इसी तरीके से जो है 70-80 के दशक में जो है अगर देखा जाए, विशेष करके 1980 से 1990 इत्यादि के बीच में कई बार सरकारें बदलती रही, जिससे राजनीतिक अस्थिरता का जो माहौल बना रहा। और अगला जो वित्तीय या आर्थिक जो परिवेश है वो भी बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करता है कि किस तरीके से जो आर्थिक माहौल है, अगर आर्थिक माहौल जो है संतुलित है, शांतिपूर्वक जो है उसमें लोगों का विश्वास पैदा हो रहा है, तो जटिलताएं उसमें आर्थिक रूप से जो है कम है। समय समय पर सरकार के द्वारा उन आर्थिक जटिलताओं को कम करने के लिए कानून भी बनाए जाते रहे हैं, लेकिन प्रारंभ से लेकर के जो है बाद के समयों तक जो है इसमें परिवर्तन होता रहा। जैसे प्रारंभ में फेरा था, बाद में फेमा कर दिया गया, रेगुलेशन एक्ट को जो है मैनेजमेंट एक्ट कर दिया गया, उसमें कुछ सजा के प्रावधान कम किए गए, लोगों में विश्वास पैदा किया गया, उसकी जटिलताएं कम कर दी गई। तो इस आधार पे आर्थिक सुधार धीरे धीरे होते रहे और आर्थिक परिवेश में लोगों का विश्वास जो है पैदा होता गया और धीरे धीरे जो है हम लोग जो है अपने योजनाओं को सही तरीके से क्रियान्वित करने की दिशा में जो है अग्रसर हुए। तो जिस तरीके से हम लोग जो आगे बढ़ रहे हैं या इसमें अर्थव्यवस्था में सुधार हो रहा है, आर्थिक स्थिरता, राजनीतिक स्थिरता बढ़ रही है, तो इससे ये प्रतीत होता है कि हम लोकतंत्र को मजबूत करने के साथ साथ ऐसी दिशा में आगे बढ़ रहे हैं जिससे आने वाले समय में हम आर्थिक गतिविधियों को बहुत ही संतुलित रूप से जो है क्रियान्वित करके उस क्षेत्र में निर्धारित किए गए लक्ष्य को प्राप्त करने में जो सफल होंगे। तो आज का ये चैप्टर जो है पूरी तरीके से आर्थिक नियोजन के मुख्य परीक्षा संदर्भ पर आधारित था। यद्यपि यूपीएससी और यूपीपीएससी के प्रारंभिक परीक्षा में पूछे जाने वाले समाज आधारित सवालों को हल करने में यहाँ से मदद मिलेगा। तो आज के लेक्चर में जो है बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि इससे आपको नियोजन के संदर्भ में एक अवधारणात्मक समझ विकसित करने में मदद मिलेगी। पुनः अगले लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।